डार्क हॉर्स मैंने नौ दिनों में लिखी थी।
तो क्या पहले से मतलब सारी पटकथा दिमाग में बैठी थी और बैठे टेबल?
आपने वो नहीं पूछा, लिखने का पूछा है, नौ दिन में लिखा था कि उसके बाद से मैंने एग्ज़ाम देना छोड़ दिया। हाँ, उसके बाद से मैंने एग्ज़ाम देना इसलिए छोड़ दिया कि फिर मुझे लगा कि नियति नौ दिनों में लिख दिया था। एकदम रजाई ओढ़ के दिसंबर में बैठे, पावरोटी केला लेके, है ना, बिस्किट भुजिया लेके, और नौ दिनों में लिख दिया था। बहुत हड़बड़ी था उस वक्त मुझको लेखक बनने का, क्योंकि मैं कुछ नहीं बन पा रहा था। यूपीएससी के एग्जाम के लिए आया था, गैंगमैन नहीं लिखा रहा था मेरे से रेलवे का, तो मुझे लगा कि यही बन सकते हैं, इसको तो हम अपने कमरे में बन जाएंगे, कोई छाप देगा, सवेरे तक में लेखक हो जाएंगे। बहुत हड़बड़ी था, मन इतना हदमदा रहा था, लग जल्दी छांट हो जाए, एकदम हुलिया रहा था, तो इसलिए मैंने बहुत जल्दी लिख दिया नौ दिनों में।
और, और जब परीक्षा के पेपर में आपसे आपके बारे में ही सवाल पूछा गया, वो फीलिंग कैसी थी? मतलब आप ये सोचिए ना कि आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं और उसका जवाब आप ही हो।
वो नहीं, वो दुर्लभ है। मध्य प्रदेश के पेपर में वो जब मैंने नाम देखा, जब डार्क हॉर्स जब झलका, तो वो निश्चित रूप से वो बहुत दुर्लभ मौका होता है कि आप या तो व्यक्ति इतना सफल हो चुका होता है कि वो प्रश्न पत्र की वाले दौड़ में नहीं रहता है कि मैं उसी को हल करने बैठूंगा, या वो व्यक्ति ऐसा हो कि वो खुद उसी परीक्षा की दौड़ में शामिल हो, अभी वो वहीं लाइन में कतार में रख के नौकरी मांग रहा हो और वो अपने अपनी रचनाओं को प्रश्न पत्र में देखता है, तो वो अच्छा भी लगता है, कहीं से बुरा भी लगता है। एक चीज़ वहाँ से परिवर्तित हुआ कि उसके बाद से मैंने एग्ज़ाम देना छोड़ दिया।
पहले ही पूछ लेना चाहिए था।
हाँ, उसके बाद से मैंने एग्ज़ाम देना इसलिए छोड़ दिया कि फिर मुझे लगा कि नियति मुझे एक राह दिखा रही है। उसके बाद एक घटना और हुई, मैं मेरठ जा रहा था लोअर पीसीएस का एग्ज़ाम देने, तो मैं गांधी विहार के वो हाईवे पर <laughs> मैंने बस पकड़ा, तो आगे दो लड़के बात कर रहे थे कि यार वो नीलोत्पल का औघड़ भी पूछ देगा ये लगता है, या पूछ सकता है डार्क हॉर्स। वो लोग आपस में बात करती है, क्वेश्चन इसका राइटर पूछ सकता है, पूछ दे। तो आप यकीन मानिए मैं मेरठ तक ये सोचते हुए गया कि इसको जब पता चलेगा नीलोत्पल यही है, अभी भी पूछेगा, एडमिट कार्ड मिलाएगा, पूछेगा सेंटर कहाँ है, है ना। तो मैं गया तो ज़रूर, लेकिन उसके बाद मैंने तय कर लिया कि मैं अब एग्ज़ाम नहीं दूंगा। इसलिए नहीं दूंगा, इसी में इस देश की शिक्षा व्यवस्था का इकबाल सुरक्षित है कि उसका भी इकबाल बचा रहा है और मेरे लेखन का, कि मैं जिस परीक्षा की तैयारी कर रहा हूँ, अगर आप मुझमें उसमें संभावना का प्रश्न मांग रहे हैं और आप उसको एक सम्मानजनक छोटी नौकरी भी नहीं दे सकते हैं, अच्छा यही है कि मैं उस रास्ते में ही ना जाऊं जिससे उनका भी इकबाल बचा रहे, मेरा भी बचा रहे। मैंने एग्ज़ाम देना छोड़ दिया और मैंने तय कर लिया कि जैसे भी होगा लेखन को कैरियर बनाऊंगा। और हिंदी में लेखन को कैरियर बनाने का निर्णय अपने आप में इस तरह से कहना है कि आपको शरबत बनाना, और मैं आपको कह दूं मैं चांद से आता हूं एक बाल्टी पानी लेके, आप यहीं बैठे रहिएगा, मैं व्यवस्था करता हूं तुरंत।
है ना। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि मैं हिंदी में लेखन को कैरियर बनाऊंगा। मैंने तीन किताबें लिखी हैं। मैं किसी जगह कहीं किसी संस्थान में नौकरी नहीं करता हूँ। वहाँ से लेकर मैंने एक निर्णय लिया कि मैं कवि सम्मेलनों में जाता हूँ, सेमिनार में बोलने के पैसे लेता हूँ, वो इसलिए कि मैं अपने इस निर्णय को सिद्ध कर सकूँ, सही साबित करके उन युवाओं के लिए एक छोटा सा उदाहरण जरूर बना सकूं कि लिखना पढ़ना भी एक कैरियर है, हिंदी में पेशेगत लेखन भी एक कैरियर है, फिल्मों से इतर, फिल्मी लेखन से अलग।